क्या आप भी AC के साथ फैन का यूज करते हैं उसके फायदे और नुक्सान आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो में अंतक बने रही और मेरा नाम है सुमित रेडार आप देख रहे हैं रेडार डेली अपडेट तो चलिए सुरू करते हैं आपके घरों में City चलाते हैं तो हम फैन साथ में चला लेते हैं तो इसके फायदव, नुक्सान के बारे में में आज इस वीडियो में बात करने Бात करने वाले हैं या बंध है एकदम डस्ट वस्त नहीं है तो फिर आपको फैन चलाने से आपको कोई भी नुक्सान नहीं हो सकता वैसे थोड़ा बहुत होता जरूर क्योंकि डस्ट ऐसे भी होती है ठीक है जो हमारे इसी जब हम भिना फैन के चलाएंगे ना तो हमें लो कती लो पर रखना पड़ेगा जितना इक किस पर होता है तुस पर सोड़ा पर जितना भी है उसको लास्ट में ताकि हमें ठंड आती रहे मतलब सही से वह उती रहे और जब ज्यादा लो पर करके चलाएंगे तो वह इतनी ज्यादा बीजली भी जो हमारी इलक्रिसिटी उतनी कंज्यूम करेगा ठीक है तो उस हिसाब से हमारा बिल भी जादा आएगा तो जब हम फैन चलाते हैं तो हम 24 पे भी करके चलाएंगे फैन को चलाएंगे तो पूरे कमरे में उस ठंड को फैला देगा और फैन चलाने के औ जो फैन चल रहा होता है वो एक दो घंटे तक एक घंटे तक मैक्सिमम उस ठंड को ऐसे सर्कुलेट करता है तो गर्म नहीं होने देता जल्दी जे और आमें गर्मीनिक ऐसास भी नहीं होता ठीक है और बिना फैन के यदि एसी चला रखी तो एसी के सामने है तो हमें ठंड आपका थोड़ा बड़ा एरिया है तो आप एसी के साइड वाइड में हो तो फिर आपको मतलब एक दम खुल चरब तक पूरा ठंड नहीं हो जाता है मालो आपका डोर कुला है या ओपन जिगह पर एसी है तो फिर वो पूरा इलाका पूरा ठंड भी नहीं होने का क्योंकि वो निकल जाएगी जो ठंड है वो भार भी निकल लेगी तो इस वज़े से सामने वाले को तो सही एसी मतलब फिल आएगा साही ठंड लगी मतलब अच्छा फिलिंग देगा बाकी को गर्मी भी लग सकती पसीन नहीं भी आ सकते तो फैन चलाना इस लिए उसको हो जाता है त तो एसी के साथ फैन चलाना आपकी एलेक्टिस इट बचाएगा बिल कमाएगा आपका और सारी चीजों के लिए बैस्त है तो एसी के साथ अपनों फैन चलाए और चोब इस पर अपने बहुत है इनफ ठीक है और बढ़िया चलेगा नुक्सान आपको बता दिया मैंने वह दस्ट की डस्ट का होगा और कुछ भी नुक्सान नहीं होने वाला इससी के साथ फैन चलाने से आज की वीडियो आपको कैसी लगी चैक बोक्स में बताना ना बूले और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के ल